मेरे पस बहुत सारे पेशेंट आते हैं जो कहते हैं कि हमें दर्दे वकत से पहले लाग जाती है तो उस सुरतिहाल के अंदर अगर हम सिर्फ स्टेच लगा देंगे तो शायद हमें खातरखा फाइदा ना हो उस सुरतिहाल के अंदर जो है वो हमें पेशेंट की वकत से पहले तर्दे लगने की जो वज़ा है वो भी इंटिफाइ करने कुड़ती है कि क्यों इस पेशेंट को लग जाती है मरीज को दर्दे स्टार्ट हो जाती है साथवे या आठवे महीने पे लेकिन उससे पहले तक कोई पानी की तहली लीक नहीं होती है कोई बचेदानी का मूर नहीं पानी कुड़ता है तो उस उतिहाल के अगर हम पेशन को चौते महीने के एंड और पांच महीन के स्टार्ट के अंडर एक टांका लगा भी देखी है तो बास दो होगा उनकिज की हमें खात्रफवा रिजर्ट नहीं आते हैं में डान्य स्टिक्स गाने के बाद हमें पेशन क अच्छी तरह से साथ दिन रेस्ट देना होता है ताकि टांका अपनी जगह पर बैट से उसके बाद हमने उनको बागी चीज़ें को भी प्री टम लेबर का प्रोफाल एक्सस भी करना होता है यानि को इंफेक्शन ना हो पाए पेशन को प्रोजिस्टरॉन की कमी ना हो और इनकी आपने हर महीने अल्टस्राउंड करके सर्विक्स की लेंथ और देखना होता है कि खुदा नहांस्ता कोई जो है वो सर्विक्स की लेंथ के अंदर एक्स्ट्रीम चेंज तो नहीं आ रहा असलाम लेकुम मैं हूँ डॉक्टर नायला कर्सलिटन गाइनकॉलिजिस्ट टुरिटी स्पेशलिस्ट गाइनी स्लूशन के फॉरम से आज हम बात करेंगे कि जो बच्चे की टाइम से पहले डिलिवरी को रोखने के लिए एक तांका अलगाया जाता है बच्चेदानी के पूम के सूरत आगे वो क्या है उसके बारे में हम आपको डिटेक से बतारे के अब होता यह है कि बहुत सारे लोग होते हैं जिनके बच्चे टाइम से पहले हो जाते हैं अब उसमें दो चीजी इंपॉर्टेंट हैं या तो वो डिलिवरी हो जाती है प्री टम लेबर की वज़ा से के दर्दें आईं दर्दों के वज़ा से जोर पड़ा और बच्चेदानी का मूँ खुला और बच्चा जाया या दोस्ती के वज़ा होती है कि पच् पानी के देली लीक हो गई और उसके बाद हल्की फुल की दर्दें आई और फली को यह दो मुखलिफ करणीशन से जो पहली मैंने आपको करणीशन मताई है जिसमें मरीज को दर्दे स्टार्ट हो जाती है साथ में या अट जिल महीने पे लेकिन उससे पहले तक कोई पानी क कि देली लीक नहीं होती है कोई बचेदानी का मुझ नहीं खुलता है तो उस सुरतिहाल के अगर हम पेशन को चौते महीने के एंड और पांच महीन के स्टार्ट के अंदर एक टांका लगा भी देते हैं तो बास दवाँ उसकी हमें खातर खुआ रिजर्ट नहीं आते उसकी बादी के उन्दर प्रोजास्चिरोनाहार्मोन की नहीं कुर्माप थो सकती हैं हमारी बॉदी के अंदर इंफ क्षिन भी हो सकता है सियाती का ज्यादा होना या बैक्टीरियल वैजिनोसदूज भी हो सकता है और बास कहात्ते हो अगर बच्रत तो पांधानी का मुझ कि आपका जब अल्टर साउंड हुआ तो डॉक्टर ने बिताया कि नॉर्मली जो कि तिदानी का मुह है उसकी लंबाई इतनी होनी चाहिए जो कि वक्त के सासा काम हो रही है तो वहां पे रोल आ जाता है मिक्डानल स्टेच का या सर्विकल सर्कलाज का या अमर्जेंसी सर्कल ना हो उस सुरुत हाल के अंदर जो है वह हमें पेशेंट की रवकत से पहले दर दिन लगने की जो वजा है वो भी इंटिफाय करने कुछती है कि क्यों इस पेशेंट को लग जाती है अगर पेशेंट जो है वो जैनूनली जो आपका सर्वाइकल इंकॉंपेटेंसी का पेश या टूइन प्रेगनेंसी है इस परिशन परिफी पर्सलिट है तीन लसी यहुवजद्य को ओधिए को चाहते है जी में मुह एड़े को तो इस तरह के जो पेशेंट सोते हैं उनकी डिलीवरी को मिट अच्छे तरीके से जो है वो रोक पाता है और मिटानल्स जगाने के बाद हमने पेशन को अच्छी तरह से साथ दिल रेस्ट देना होता है ताकि टंक अपनी जगह पर बैट से उसके बाद हमने उनको बागी पेशन ना हो पाए पेशन्ट को प्रोजिस्टरोन की कमी ना हो पाए ओर स्ट्रेस्ट ना हो पेशन्ट कुछ CRP लेवल किसी भी इंफेक्शन को ऐसे ज्यादा ना तो बागी चुनों से आंखे बांद नहीं कर लेनी आपने ऐसे पेशेंट हाय रिस्क होते हैं इनको मोर फ् कि अंदर एक्स्टीम चेंज तो नहीं आ रहा और इस तरह के मरीजों के जैसे ही एट सुन्स पूरा होने के बाद नाइन मुंच का एक फफता चला जाता है तरह कि सिक्स वीक्स की उपर आलमोस्ट हम जाके इनका स्टेच उपन कर देते हैं और उपन करने के बाद हम इन पे देटली सी सेक्शन के सूरत में फिर वही कंडिशन आ जाती है कि कोई और रिस्क फेक्टर बहुत प्रेशिस प्रिगनेंसी हो आपको लग रहा हो के पेशिंट को साथ में मल्टिपल रिस फेक्टर है शुगर ब्लड पेशर प्रिक्लेंशिया या इस तरह को चीज आ रही है देटेटीव वहां पर जाकर भी सुनिए तो अमीद है जो मिशन हम लेकर चल रहे हैं आला तला हमें इसमें कामियाब करते हैं मिलते हैं नेक्स्की वीडियो में तब तक लिए अलाम इस झाल प्रिक्ट करते हैं